दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल todayupdate में। तो आज के लिए जो UPDATE है वो बहुत ही खुशखबरी की बात है B.TECH, B.TECH और POLYTECHNIC स्टूडेंट के लिए, ठीक है। जो अप्रेंटिसशिप होगी, जो आपकी एक साल की जो इसमें ट्रेनिंग टाइप की झारखंड सरकार की तरफ से आपको दिया जाएगा, जिसमें से आपको पैसा भी दिया जाएगा। B.TECH कैंडिडेट को, जो B.TECH कैंडिडेट है उसको 15000 दी जाएगी, ठीक है। और जो POLYTECHNIC कैंडिडेट हैं, जो POLYTECHNIC कैंडिडेट जो POLYTECHNIC किए हुए हैं कोई भी ब्रांच से, तो उसे 10000 दिया जाएगा। तो क्या है मतलब प्रक्रिया, कैसे हम इसे अप्लाई करेंगे, उसके बारे में आपको हम डिटेल से बताएँगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उसके पहले बता दें आपको, इस वीडियो को एक लाइक करके इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए दोस्तों, आज वीडियो को शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो जैसे कि यहाँ दिया हुआ है, उच्च, उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग की तरफ से, झारखंड सरकार की तरफ से जो ये UPDATE आई है उसके बारे में हम आपको बताते हैं, ठीक है। तो बढ़ते हैं। पहला जो यहाँ पे दिया हुआ है कि एक वर्ष से जो, जो स्टूडेंट आप अगर B.TECH करके बैठे हुए हैं तो आप, अ, विभिन्न शिक्षा संस्थान से शिक्षित प्राप्त राज्य सरकार द्वारा एक वर्ष के लिए अप्रेंटिस ये जो, जो दिया हुआ है अंतर्गत आपको ग्रेजुएट स्टूडेंट, यानी कि अगर आप B.TECH किए हुए हैं तो आपके लिए टोटल एक सौ चौवन पद है और टेक्निकल के लिए अप्रेंटिसशिप के लिए है तो इसके लिए सॉरी ये, ये B.TECH अगर किए हैं, ग्रेजुएशन किए हैं तो एक सौ इकसठ सीट टोटल हैं और इसके लिए टेक्निकल स्टूडेंट जो POLYTECHNIC किए हैं उसके लिए एक सौ चौवन सीट हैं, ठीक है। अब देखिए हम बताते हैं आपको, यहाँ जो दिया हुआ है कि आपको छात्रवृत्ति के अनु छात्रवृत्ति के तौर पे पंद्रह हज़ार रुपया आपको दिया जाएगा, ये B.TECH स्टूडेंट के लिए जो कि B.TECH किए हुए हैं उसे। और जो आपकी ये जो है डिप्लोमा किए हुए हैं छात्र, जो डिप्लोमा किए उसे दस हज़ार दिया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, हम इसे अप्लाई कैसे करेंगे और क्या-क्या प्रक्रिया है उसके बारे में बताते हैं। पहला जो है national apprenticeship training cement searchment सिचमेंट N A T S portal, ये जो वेबसाइट दिया हुआ है, इस वेबसाइट से पहले आपको एन ए टी एस में रजिस्ट्रेशन करना होगा, ठीक है।
ये रजिस्ट्रेशन करना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। सब फर्स्ट ऑफ ऑल ऑल आपको इसमें रजिस्ट्रेशन करना होगा, तभी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। बहुत इजी है रजिस्ट्रेशन करना एन ए टी एस में। अगर आप मुझे कमेंट करें तो मैं इस आपके कमेंट पे मैं एक एन ए टी एस के बारे में भी बता दूंगा कि कैसे रजिस्ट्रेशन किया जाता है, वो भी मैं आपको अच्छी तरह से समझा दूंगा, प्रक्रिया भी बता दूंगा और एक एक स्टेप भी बता दूंगा कि कैसे एन ए टी एस में रजिस्ट्रेशन करना है। बट आप अगर कमेंट करें तो। तो चलिए इसमें और भी डिटेल से बताते हैं आपको और क्या करना है। पहले एन ए टी एस में आपको रजिस्ट्रेशन करना है। अब हम दिखाएंगे आपको कि कौन सा कॉलेज में कितनी सीटें हैं, ठीक है। तो आप जैसा कि यहाँ देख पा रहे हैं, ये पहला है, ये जो आप देख पा रहे हैं पाँच सीट चार सीट ये B.TECH के लिए है और ये दस सीट ये POLYTECHNIC के लिए है, ठीक है। ये B.TECH कैंडिडेट के लिए है, ये B.TECH के लिए है, ठीक है। तो कौन सा कॉलेज, कौन कौन सा कॉलेज है, पहला जैसे कि देख पा रहे हैं आप यहाँ POLYTECHNIC government POLYTECHNIC college Ranchi है, government women POLYTECHNIC college Ranchi है, गवर्नमेंट POLYTECHNIC कॉलेज सिमडेगा है, ठीक है। जो कि ये जो यहाँ पे दिया हुआ है zone, nodal zone, nodal zone जो कि यहाँ पे principal in charge government POLYTECHNIC Ranchi जो ये दिया हुआ है, अगर आपको इस तीन कॉलेज में अप्लाई करना है तो आपको इस पोर्टल पे आपको सेंड करना होगा अपना डॉक्यूमेंट्स, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं कि ये चार कॉलेज आपको प्रक्रिया ए टू जेड आपको स्टेप बाय स्टेप बता देते हैं ताकि आपको कोई परेशानी ना हो। ये जो चार कॉलेज आप देख रहे हैं, इस चार कॉलेज में आप, आपको अगर अप्लाई करना है तो आपको इस पोर्टल पे आपको ये नोडल जोन पे आपको अपना पोस्ट ऑफिस द्वारा आपको इसे रजि या तो आप रजिस्ट्री या तो आप स्पीड पोस्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये इतनी इतनी सीटें हैं, सॉरी ये और ये, ये जो सी पाँच नंबर से जो दिया हुआ है, पाँच से लेकर के ये आपको दिखाते हैं, आपको पाँच से लेकर के आठ तक जो दी हुई है ये कॉलेज का नाम। इस पोर्टल में अगर आपको ये कॉलेज में अगर आपको अप्लाई करना है, ये POLYTECHNIC कॉलेज आद्यपुर, ठीक है, ये Jamshedpur POLYTECHNIC college women Jamshedpur POLYTECHNIC college है, ये खरसावां POLYTECHNIC कॉलेज जमशेदपुर। अगर इस पाँच से लेकर के आठ तक आपको अगर अप्लाई करना है तो आपको इस पोर्टल पे आपको अपना अप्ली-, अप्लीकेशन भेजना है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं कि आपको और बताते हैं कि लास्ट जो है ये जो दिया हुआ है यहाँ से बताते हैं नौ से लेकर के टोटल सत्रह, सत्रह तक अठारह तक है ये जो आप देख पा रहे हैं, नौ से लेकर के POLYTECHNIC कॉलेज ये जो दिया है कोडरमा POLYTECHNIC कॉलेज, ये।
ये जो POLYTECHNIC कॉलेज दी हुई है। नेक्स्ट जो ये POLYTECHNIC कॉलेज दिया हुआ है बोकारो की है, ये साहेबगंज की है और ये खूंटी की थी। ये ये दस नंबर का खूंटी वाला कॉलेज है। ये गवर्नमेंट POLYTECHNIC धनबाद है, निरसा का है, ये बागा धनबाद का है, ये दुमका का है, वुमेन POLYTECHNIC दुमका का। और फाइनली लास्ट में जो दिया हुआ है ये बी आई टी सिंदरी है, ठीक है जी। ये फुल्ली ये टोटल तो गवर्नमेंट कॉलेज ही है जितना दिया है। अगर इस कॉलेज पे आपको अप्लाई करना है, इस नौ से लेकर के नौ से लेकर के जो आपके यहाँ तक दिया हुआ है, नौ से लेकर के टोटल अठारह तक जो कॉलेज दी हुई है, अगर आपको अप्लाई करना है, पोस्ट करना है, तो आपको इस पोर्टल पे आपको भेजना होगा, ये नोडल जोन पे, ठीक है। और अब बताते हैं कि आपको कैसे भेजना है और क्या-क्या करना है इसमें। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ जो दिया हुआ है आप देख पा रहे हैं सिम में ये जो दिया हुआ है national apprenticeship training segment N A T S, ये जो आपको यहाँ पंजीकरण होना एवं निबंधित डाक के माध्यम से यहाँ पे जो टोटल दिया हुआ है कि ये पे पंजीकरण होना निबंधित डाक के माध्यम से ता, तालिका के अंकित संविदा नोडल स्थान पर आवेदन उपलब्ध कराने के लिए अंतिम तिथि जो इसका दिया हुआ है वो पंद्रह ग्यारह दो हज़ार दो हज़ार इक्कीस यानी कि पाँच बजे तक आप अंतिम तिथि दी हुई है। अब हमको आवेदन जो करना है वो हमको क्या-क्या करना है वो बताते हैं आपको। ये जो दूसरा नंबर दिया हुआ है आवेदन करने के लिए पहला जो आपका उसमें नाम होना चाहिए, पूरा नाम, पूरा पता होना चाहिए, पूरा नाम, शाखा विषय कौन सा सब्जेक्ट से आप किए हुए और किस वर्ष आप उत्तीर्ण हुए हो वो लिखना है आपको। पाँचवा नंबर जो दिया है संविदा जाति प्रमाण पत्र संलग्न करना किया जाए, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी चाहिए। सातवां नंबर जो प्राथमिक आधार पर ती, तीन स्थान को आपको सिलेक्ट करना है, जहाँ पर आपको जोन कॉलेज में आपको तीन कॉलेज में आप सिलेक्ट कर सकते हैं कि कौन-कौन सा कॉलेज आप लेना चाहते हैं। उसके बाद लास्ट जो है ये जो दिया है सोलह डिजिट नोडल रजिस्ट्रेशन नंबर वो लिखना होगा। जब आप रजिस्ट्रेशन कराओगे एन ए टी एस में, एन ए टी एस में तो आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर दिया जाएगा, वो रजिस्ट्रेशन नंबर इसमें आपको लगेगा, ठीक है। उसके बाद एप्लीकेशन जो आप भेजोगे वो लिफाफा के ऊपर आपका जो लिखा होगा ये लिखा होना चाहिए ये। और वो अगर आप क्या चीज़ के लिए भेज रहे हो, जैसे डिप्लोमा हो तो ये आप ये चीज़ आपको लिखना होगा, technical inter apprenticeship diploma, graduate BTech की हो तो ये लिखना है आपको। और अगर आप ये इंफॉर्मेशन करना है, भेजना है तो ये आपको लिखना होगा, लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं कि आपको ये जो वैसे विद्यार्थी यहाँ पे जो दिया हुआ है, देखिए वैसे विद्यार्थी वैसे विद्यार्थी जो एम ये जो वेबसाइट दिया है यहाँ से आपको आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं एन ए टी एस में। आप नहीं, पंजीकरण नहीं होगा, अर्थात जिसमें आवेदन में इतना डिजिट की अंतिम अंकित नहीं होगा तो उसके आवेदन स्वयं से नहीं लिया जाएगा। समझ गए आप? अगर आपकी एन ए टी एस की सिक्सटीन नंबर ये जो दिया है N A T S registration number आपकी नहीं होगी तो आपके आवेदन को स्वीकार नहीं किया जाएगा, ठीक है। और वो और ये भी एक सबसे और इम्पोर्टेंट है, छात्र अपनी सुविधा तथा उपलब्ध शाखाओं के आधार पर ध्यान में रखते हुए हुए मात्र एक ही आवेदन करें, यानी कि एक ही जोन में आपको आवेदन करना है। तो ये था कि B.TECH के स्टूडेंट को जो अप्रेंटिसशिप में जो ट्रेनिंग देने को है झारखंड सरकार द्वारा ये निकली है एन ए टी एस के द्वारा, आ, तो उसमें अप्लाई कैसे कैसे करना है वो भी बताए और कब तक डेट है वो भी बताए। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। अगर किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम हो और डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करें, मैं आपके रिप्लाई करूँगा। और एन ए टी एस में कैसे रजिस्ट्रेशन करना है उसके लिए भी आप अगर मुझे कमेंट करेंगे तो ज़रूर मैं एक वीडियो बना दूँगा, तो आपको समझ में आ जाएगी कैसे रजिस्ट्रेशन करना है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।